आपका स्वागत करता हूँ शिल्ड डाइगर पोली स्टेशन की हद में टोरेंट के नाम से तकरीबन 28 लोगों से ठगी की गई इस तरीके का मामला शिल्ड डाइगर पोली स्टेशन में आया है इस मामले को लेकर दो आरोपी को गिरफतार भी किया गया है इस तरीकी की पूरी जानकारी ठाने DCP अविनाश अम्मूरे ने एक पत्रकार परिशत के दोरान दी उन्होंने बताए कि शिल्ड डाइगर पोली स्टेशन में टोरेंट के नाम पे तकरीबन 28 लोगों के साथ में ठगी की गई है उनके बिल को कम कराना या किसी तरीके से वो मेटर को लेके सेटिंग करना इस तरीकी के अले अगलक तरीकों से लोगों को ठगा गया है इस तरीकी के शिकायद जब डाइगर पोली स्टेशन में की गई तो उनके ओपर कारवाई की गया और दो लोगों को अरेस्ट किया गया अन्य तरीके से आपको पहला फुसला रहे तो आप उनकी बातों में नहाए अगर आपको ऐसा लगता है तो आप डारेक्ट टोरेंट ओफिस में जाए उनके करमचारी है उनके अधिकारियों से मिलकर अपनी समस्या का समधान करे लेकिन ऐसे लोग जो फसाने के लिए अलग तरीके अपनाते उन से बचे इस तरीके आवान उन्होंने एक पत्रकार परिशत में किया है आईए जानते इस पत्रकार परिशत में डिसीपी अविना शम्दूरे ने क्या कहा तीसरा एक प्रकार जो सामने आया है वो शीन डाइगर पुली स्टेशन में रफीक शेक और अब अब आगे की जाच हमारी चालो है आपके अब पैसा दे तो हम आमारी पैचान है टोरेंड में और हम वह बिल सेटल कर देंगे इस तरीके से उन्होंने करीबन 28 कस्टमर्स को नहीं ठगा है और करीबन 19 लाग का जो फसोनुकी का प्रकार है वो सामने आया है इसमें हमने दोनों आरोपियों को अरेस्ट करके यह आगे की जाच हमारी चालो है आपके माध्यम से हम लोग जो मुम्रा शील डाइगर के रहिवासी उनको आवान करेंगे कि अगर आपके साथ में भी ऐसे कोई वार्दात हुई है जहां पर आपको बिल आपका सेटल करेंगे 50% में और आपको कम इसमें कराके आपका सेटल करके देंगे ऐसे कोई वार्दात होगे रहेंगे तो तुरंथ आप शील डाइगर पोली स्टेशन में आपकी कम्प्रेंद दर्च कर आसे प्रिकॉशन्स यही है कि कोई भी आप प्रलोभन को ना आप देखे उसकी सत्यता देखने के ब और ऐसे लोगों पर विश्वास ना करें